हेलो दोस्तों तो एक बार मैं फिर हाजिर हूँ अपनी एक नई वीडियो के साथ और आज मेरे पास है एकदम यूनिक सा पेंसिल का कलेक्शन, ये देखिए एंड और है मेरे पास ये प्रिंसेस गिफ्ट पैक। तो हम उसको बिल्कुल डिटेल में दिखाने वाले हैं। आप मेरे साथ पूरी वीडियो तक बने रहिए और लास्ट में आपको क्या करना है ये बताना है कि आपके पास इसमें से कौन सी stationery सप्लाई है। अगर आप stationery सप्लाई लवर हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे एंड बेल आइकन ज़रूर प्रेस करेंगे और मुझे कमेंट ज़रूर करेंगे कि आपको मेरी stationery की जो वीडियोस हैं वो कैसी लगती हैं। चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपके लिए लाई हूँ ये यूनिक सी पेंसिल्स। ये देखिए कितनी ज़्यादा क्यूट हैं। इसमें अलग अलग तरीके के पेन टॉपर हैं। मैं एक एक आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये है सबसे वाल, पहले टाइगर वाली पेंसिल्स। यहाँ पर ये देखेंगे कितनी ज़्यादा क्यूट है। यहाँ डॉटेड है एंड लाइनिंग की डिज़ाइन है और यहाँ आप देखेंगे तो ये एक इरेजर है जो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है एंड इसकी जो शेप है वो एक टाइगर की तरह है, तो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग सी लग रही है ये टाइगर वाली पेंसिल्स। और इसमें आपको ना वैरायटी काफ़ी अलग मिल जाएंगी, जैसे आप देख सकते हैं तो यहाँ पर भी आपको मिल जाएगी ये। ये देखिए, ये ना शीप है ना, जो भेड़ होती है उसकी डिज़ाइन यहाँ पर बनी है और इसका कलर है ब्लैक, तो ये भी काफ़ी अमेजिंग सी है। और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी यहाँ से ये बियर वाली, देखिए इसमें टेडी बियर बन रहा है जो काफ़ी क्यूट सा लग रहा है और इसके पेन टॉपर ना काफ़ी अमेजिंग अमेजिंग से हैं। अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो ये एक पेंसिल आपको मिलेगी ओनली ट्वेंटी रुपीज़ की। ये देखिए इस पे बना है प्यारा से एक क्यूट सा डक बना है, जो जिसे हम कहते हैं डकलिंग बोल सकते हैं, और ये इसका कलर रेड है, ये भी काफ़ी अमेजिंग है। एंड इसके साथ ही आप देखेंगे तो ये क्यूट सा इसमें एलिफेंट बना है पेन टॉपर का, ये भी काफ़ी अमेजिंग एंड क्यूट लग रहा है। कलर ना इसका ब्लू है और ये भी काफ़ी ज़्यादा क्यूट लग रही है। और यहाँ से हम देखेंगे तो ये है प्यारा सा एक जिराफ का फेस है, वो काफ़ी ज़्यादा क्यूट सा है ना देखिए, और इसका कलर ना येलो है, तो गाइस काफ़ी अमेजिंग लग रही है ये भी। एंड इसके बाद हम देखेंगे तो ये एक फ़िश है, कितनी ज़्यादा क्यूट है ना ये फ़िश। ये देखिए इसका कलर ना ब्लू है और ये काफ़ी ज़्यादा क्यूट सी है और इस पर हैप्पी डे लिखा लिखा है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ हैप्पी डे इन्होंने लिखा है। और ये देखिए ये है एकदम अमेजिंग सा यूनिकॉर्न पेन टॉपर जो इससे भी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा क्यूट लग रहा है और बहुत ही ज़्यादा कलरफुल है इसका जो पेन टॉपर है। और यहाँ से आप देख सकते हैं तो ये भी काफ़ी ज़्यादा क्यूट है। ये टेडी बियर का फेस है जो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग सा लग रहा है। ये इरेजर ये प्रॉपर यूज़ होगी, मुझे काफ़ी पसंद आई थी ये। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अगेन ये भी एक जिराफ का फेस है, ये भी अमेजिंग सा लग रहा है एंड क्यूट सा लग रहा है। तो आपको बताना है ये पेंसिल्स हैं, ये आपको कैसी लगी। आप इस तरीके की पेंसिल खरीदेंगे तो आपको वन कितने की मिलेगी, ट्वेंटी रुपीज़ की मिलेगी। और ये है मेरे पास एकदम यूनिक सी इमोजी इरेजर। यहाँ पर आपको इमोजी मिलेंगी, जैसे देखिए लाफिंग है, वीपिंग है, कूल है, स्माइली है।
सारी यहाँ पर इमोजी आपको मिलेंगी और आपको बिलीव नहीं होगा ये एक इरेजर है बिकॉज़ एकदम यूनिक सी हटके है ये इरेजर। ये देखिए कितनी ज़्यादा क्यूट सी है यहाँ पर। ये देखिए कूल वाली हम देख लेते हैं तो ये देखिए कूल वाली इरेजर है, कितनी अमेजिंग है। ये आपको ना पैक है, ये मिलेगा फिफ्टी रुपीज़ का। अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो आपको मिलेगा फिफ्टी का। तो काफ़ी अमेजिंग है, आप किसको किसी को भी गिफ्ट भी दे सकते हैं। कितनी ज़्यादा क्यूट सी लग रही है ये इमोजी इरेजर। और ये देख सकते हैं आप, ये स्माइली इरेजर है, ये भी काफ़ी अमेजिंग एंड प्यारी सी लग रही थी, मुझे काफ़ी पसंद आई थी। उसके बाद ना मेरे पास एक छोटी सी ये सीज़र है, यहाँ पर देखिए इस इस तरीके से ये जिग का यहाँ पर आपको डिज़ाइन आएगा। अगर आप पेपर कट करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे सीज़र के जो ब्लेड्स हैं उसमें जिग का इन्होंने डिज़ाइन दिया है। ये मिलेगी आपको ट्वेंटी रुपीज़ की, तो मैंने उसको भी ले ही लिया था। और उसके बाद है मेरे पास ये बैग वाले आ, कलर जो कितने ज़्यादा अमेजिंग है। यहाँ पर आपको ट्वेल्व कलर मिलेंगे। ये मुझे वन फिफ्टी का मिला था और इसकी डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा यूनिक सी लग रही थी, तो मैंने सोचा भाई इसको भी परचेज़ कर लेते हैं। इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा और देखिए कितने अमेजिंग इसमें कलर है। और यहाँ पे जो कलर की डिज़ाइन है यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा अमेजिंग है। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा और काफ़ी ज़्यादा स्मूथली ये चलता है। ये देखिए कितना स्मूथ है ना, आपको चलाने में भी ना इसको बड़ा मज़ा आएगा। मुझे काफ़ी क्यूट सा लग रहा था ये और बहुत ज़्यादा अमेजिंग सा है। इसको हम रखते हैं साइड में, तो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है ये कलर भी। अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो आपको ये मिलेगा 150 में। 150 में गाइस काफ़ी अमेजिंग एंड प्यारा सा आपको ये लगेगा बैग। और उसके बाद ना मेरे पास नियॉन कलर भी हैं। ये देखिए ये नियॉन कलर हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरे पास नियॉन कलर है। यहाँ पर भी आपको 12 शेड मिलेंगी और जैसी शेड इसमें दिखती हैं एग्जैक्ट वैसी ही ये दिखेंगी। यहाँ पर आप देखेंगे बटन वाला है टिक टिक करने का, इसे हम इस तरीके से ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं आपको दिखाऊंगी ये पिंक वाला कलर। ये देखिए जैसा है ये एग्जैक्ट वैसे ही चलेगा। ये देखिए इस तरीके से ये आएगा, काफ़ी प्यारा एंड स्मूथ है। ये पिंक कलर है इसका और ये काफ़ी अमेजिंग सा लग रहा है। तो इसको हम रखते हैं साइड में एंड यहाँ पर हम इसे क्लोज़ करेंगे। आपको अगर आप ये एक पेन खरीदना चाहते हैं तो आपको ये मिलेगा टेन रुपीज़ का। अगर आप पूरा पैक करना खरीदना चाहते हैं तो आपको ये हंड्रेड रुपीज़ का ईजिली मिल जाएगा। और उसके बाद मैं आपको दिखा देती हूँ ये हेलो किटी का बैग है, ये भी गिफ्ट सेट कह सकते हैं हम इसका। ये देखिए इसका जो डिज़ाइन है वो कितना अमेजिंग है। यहाँ हेलो किटी लिखा है और हेलो किटी प्रिंट भी हो रही है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर जिप है, उसको हम ओपन कर लेंगे तो इस तरीके से अंदर आपको देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या निकलने वाला है। तो देखिए इसके अंदर निकलने वाला है एक प्यारा सा शार्पनर एंड उसके बाद निकलने वाली है एक क्यूट सी इरेजर जिसपे हेलो किटी बन रही है एंड निकलने वाली है एक हेलो किटी की पेंसिल्स जो काफ़ी अमेजिंग है एंड निकलने वाला है एक हेलो किटी का स्केल। ये देखिए इसमें हेलो किटी का स्केल भी है, ये भी कितना क्यूट है।
और निकलने वाला है ये प्यारा सा पेंसिल केस हेलो किटी का है, ये भी मेटल का है। ये देखिए टिप करने पर साउंड भी क्रिएट होता है और यहाँ लिखा है we are the best friend. आप अपनी बेस्ट फ्रेंड को उसको गिफ्ट कर सकते हैं उसके बर्थडे वगैरह पे, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। इसके प्राइस की बात करें तो ये मैंने तो हंड्रेड रुपीज़ का लिया था, मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। और इसके अंदर एक कॉपी निकलने वाली है जिसपे हेलो किटी की ना प्रिंट हो रहा है। ये देखिए हेलो किटी प्रिंट हो रहा है, इसके पेजेस भी अंदर इतना, और ये काफ़ी अमेजिंग सा है, देखने कितना ज़्यादा क्यूट सी लग रही है ये हेलो किटी। और इसका देखिए जिस बैग में ये सारी चीज़ें आई थी वो भी कितना अमेजिंग एंड यूनिक सा लग रहा है, तो काफ़ी प्यारा है। अगर आप इसे अपनी फ्रेंड को गिफ्ट देना चाहते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा रहेगा। और ये वाला जो गिफ्ट पैक है प्रिंसेस का, ये मैंने 200 का ख़रीदा है, ये भी काफ़ी प्यारा है। इसका कलर ना पिंक है और इस तरीके से इस ये ओपन हो जाएगा। देखिए कितना अमेजिंग है ऐसे ओपन करने का तरीका। और यहाँ से हम देखेंगे इस तरीके से हम इसे हटाएंगे और इसमें निकलने वाला है आपको प्रिंसेस की एक क्यूट सी छोटी सी इरेजर निकलेगी। ये देखिए जिसमें प्रिंसेस प्रिंट हो रही है। देन उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पर एक शार्पनर पिंक कलर का है। ये शार्पनर भी देखिए कितना अमेजिंग है ना, पिंक कलर का शार्पनर। और आपको ना यहाँ पर एक क्रियॉन का सिक्स देखिए सिक्स कलर का पैक मिलेगा। यहाँ पर भी ना प्रिंसेस लिखा है और काफ़ी अमेजिंग है। ये मेड इन चाइना है, यानी चाइना का बना है ये प्रोडक्ट। और यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर प्रिंसेस की ही इसमें निकलेंगी आपको दो पेंसिल्स। ये देखिए यहाँ पर पेंसिल्स पे भी प्रिंसेस लिखा है। और यहाँ पर हम देखेंगे तो इसमें मिलेगा एक स्केल। ये देखिए इस पे भी ना प्रिंसेस बनना है, कितना अमेजिंग सा लग रहा है ये। और स्केल की क्वालिटी भी काफ़ी अमेजिंग है। और उसके बाद निकलने वाला है ये पेंसिल बॉक्स, ये भी मेटल का है। ये देखिए पेंसिल बॉक्स और यहाँ पर भी प्रिंसेस यहाँ पर प्रिंट हो रहा है। और यहाँ टेबल वगैरह है, ए टू जेड लिखा है, काफ़ी अमेजिंग सी है। स्पेस भी है काफ़ी, ताकि आप इजीली इसको क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। और उसके बाद है मेरे पास ये जंबो पेंसिल केस जो यूनिकॉर्न का प्रिंट हो रहा है जिसके ऊपर, और ये मुझे मिला था 250 का। तो 250 में अगर आप अपने फ्रेंड को ये गिफ्ट देना चाहते हैं तो ये भी काफ़ी अच्छा रहेगा। यहाँ पर आपको नाम एंड क्लास लिखना है और इस तरीके से ये यहाँ पर ओपन हो जाता है। ये देखिए काफ़ी अमेजिंग सा है। एंड इधर हम देखेंगे तो इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको स्टैंड मिलेगा, एक एक स्टैंड आपको यहाँ मिलेगा पेंसिल वगैरह का। अगर आप इस वाले बटन को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आपको पेन रखने के लिए काफ़ी स्पेस मिलेगा। देन इसे प्रेस करेंगे तो एक यहाँ पर कंपार्टमेंट निकल के आएगा जिस पे आप स्टिकी नोट वगैरह लिख सकते हैं। एक प्रेस करने पर ये वाला आएगा, तो काफ़ी अमेजिंग सा है। ये देखिए यहाँ पर मैंने प्रेस करा तो ये कंपार्टमेंट आया जिस पे आप इरेजर वगैरह रख सकते हैं। देन यहाँ पर प्रेस करेंगे तो एक शार्पनर यहाँ पर निकलेगा, तो काफ़ी अमेजिंग सा है। और यहाँ पर हम इस तरीके से इसे करेंगे तो देखिए यहाँ पर भी आपको स्पेस मिलेगा। तो काफ़ी अमेजिंग एंड कूल सी है ये पेंसिल केस, ये जंबो पेंसिल केस। और यहाँ पर आपको पता ही है ये यूनिकॉर्न आजकल सबका फेवरेट चल रहा है। तो देखिए यूनिकॉर्न प्रिंट है 150 में, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा था और काफ़ी क्यूट भी है। इसका कलर ना पिंक कलर है और यहाँ पर आप देखेंगे तो यूनिकॉर्न कलर ही है, जिसे हम रेनबो कलर भी कह सकते हैं, वो सारे कलर इन्होंने दिए हैं। तो मैंने आपको जो कलेक्शन दिखाया है आपको बताना है उसमें से कौन सा अच्छा लगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें और अपना ख्याल रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care, bye bye.